बच्चों हम पढ़ रहे हैं कक्षा दस की गणित की पाठ्य पुस्तक का अध्याय आठ त्रिकोणमिति का परिचय। आज भाग छः में हम हल करेंगे उदाहरण संख्या छः से आठ तक। हर एक उदाहरण के हल को बच्चों ध्यान से समझिएगा, नोट कीजिएगा और बाद में बिना देखे आप खुद से हल करेंगे। ये सभी उदाहरण बच्चों आधारित है कुछ विशिष्ट कोणों के त्रिकोणमितीय अनुपातों के मान पर, जिसकी चर्चा हमने पिछले भाग में की थी। उम्मीद करता हूं आपको सभी त्रिकोणमितीय अनुपातों के मान याद हैं, आपको सारणी बनानी भी आती है। तो देखिए फिर उदाहरण संख्या छः को यहाँ पर आपसे कहा गया है त्रिभुज ए बी सी में जिसका कोण बी समकोण है, ए बी बराबर पाँच सेंटीमीटर और कोण ए सी बी बराबर तीस डिग्री है, भुजाओं बी सी और ए सी की लंबाइयां ज्ञात कीजिए। तो एक समकोण त्रिभुज दिया गया है, उसमें एक भुजा ए बी की लंबाई पाँच सेंटीमीटर दी गई है, कोण ए सी बी तीस डिग्री दिया गया है। अन्य दो भुजाओं बी सी और ए सी की लंबाइयां ज्ञात करनी है। कैसे ज्ञात करेंगे? देखिए बच्चों हल हल में हम लिखेंगे त्रिभुज ए बी सी में, त्रिभुज ए बी सी में समकोण त्रिभुज बना लीजिए, ये समकोण त्रिभुज ए बी सी बना लीजिए। ए बी सी, बी पर क्या बनाना है? समकोण बनाना है। ये सी जो कोण है ए सी बी, ये आपको दिया गया है तीस डिग्री और इसके सामने वाली भुजा ए बी आपको दी गई है पाँच सेंटीमीटर। ये बी सी और ए सी आपको ज्ञात करना है, ठीक है ना। तो समकोण ये जो त्रिभुज है ए बी सी, इसमें साइन सी मुझे बताइए, साइन सी जो कोण दे रखा है उसके लिए साइन थीटा क्या होगा? लंब ए बी बटे कर्ण ए सी। इसलिए इसलिए बच्चों साइन तीस डिग्री बराबर ए बी बटे ए सी, ए सी हमें ज्ञात नहीं है। साइन तीस डिग्री का मान सारणी से बताइए बच्चों, साइन तीस डिग्री का मान होता है एक बटे दो, ये हो जाएगा पाँच बटे ए सी के, और यहाँ से ए सी बराबर आ जाएगी दस सेंटीमीटर, ए सी बराबर आ जाएगी दस सेंटीमीटर। साइन थीटा जो कोण दिया गया है उसके लिए आप साइन सी लिख लेंगे तो ए बी बटे ए सी आ जाएगा। अब ध्यान दीजिएगा, मुझे ए सी ज्ञात करना था, ये ए बी दिया गया था, इसीलिए मैंने ऐसा सोचा। साइन सी ही क्यों निकाला मैंने, मैंने टेन सी कोस सी ये क्यों नहीं निकाले? देखिए दिमाग कैसे चला रहा हूं मैं। मुझे दिया गया था ए बी और मुझे दिया ज्ञात करना था ए सी। पहले मुझे ए सी ज्ञात करना था और ए बी मुझे दिया गया था, तो मैंने सोचा कि चलो इन दोनों के अनुपात लेके देखता हूं। तो ए बी बटे ए सी लंब बटे कर्ण हो जाएगा, लंब बटे कर्ण क्या होता है? साइन थीटा होता है। अब वापस से दिमाग लगाइए, मुझे ए बी दिया गया है और मुझे बी सी ज्ञात करना है, तो मैं ए बी बटे बी सी करूंगा, यानी कि मैं क्या करूंगा, लंब बटे आधार करूंगा। जो कोण दिया गया है उसके लिए बात कर रहा हूं, उसके लिए लंब बटे आधार हो जाएगा ना। तो हम अब यहां लिखेंगे, देखो इसके आगे हम लिखेंगे पुनः लंब बटे आधार, यानी कि टेन सी बराबर हो जाएगा ए बी बटे बी सी, यानी कि टेन सी का मान है तीस डिग्री, ए बी है पाँच, बी सी आपको ज्ञात ही करनी है। टेन तीस डिग्री का मान बताइए कितना होता है, एक बटे रूट तीन। जिस तरीके से मैंने याद कर लिए हैं ना बच्चों सभी त्रिकोणमितीय अनुपातों के मान, कुछ विशिष्ट कोणों के त्रिकोणमितीय अनुपातों के मान, तो वैसे आप भी याद कर लें। पाँच सात बार सारणी बनाएंगे आप खुद ही याद हो जाएगा। और जब आप उदाहरण करें तो बिना देखे लिखने का प्रयास कीजिए और फिर जांच कीजिए कि क्या आपने सही मान रख दिया है क्या, तो आपको याद हो जाएगा। टेन तीस डिग्री एक बटे रूट तीन बराबर पाँच बटे बी सी, और यहाँ से बी सी बराबर आ जाएगा पाँच रूट तीन सेंटीमीटर। तो अगर आपको एक कोण पता है समकोण त्रिभुज का, एक भुजा की लंबाई पता है, तो बाकी सभी कोण और बाकी सभी भुजाओं की लंबाई आप ज्ञात कर सकते हैं। उदाहरण संख्या छः को नोट कीजिए, इसमें कोई दिक्कत आपको नहीं होगी, आसान है। फिर देखिए अगला उदाहरण, उदाहरण संख्या सात। इसमें क्या कहा गया है, त्रिभुज पी क्यू आर में, त्रिभुज पी क्यू आर में जिसका कोण क्यू समकोण है, तो समकोण त्रिभुज पी क्यू आर की बात हो रही है। पी क्यू तीन सेंटीमीटर है और पी आर छः सेंटीमीटर है। कोण क्यू पी आर और कोण पी आर क्यू ज्ञात करने हैं। तो भुजाएं दी गई हैं, कोणों के मान ज्ञात करने हैं। कैसे ज्ञात करेंगे, देखिए हल में लिखेंगे, हल में हम लिखेंगे त्रिभुज पी क्यू आर में जो दो भुजाएं दी गई हैं वो कौन कौन सी है, पी क्यू बराबर तीन सेंटीमीटर और पी आर बराबर छः सेंटीमीटर, पी आर बराबर छः सेंटीमीटर। इसलिए देखो इसलिए देखो पहले चित्र में समझो, एक कोण क्यू तो आपको पता ही है कितने डिग्री का है, नब्बे डिग्री का है। ये हो गया पी, ये हो गया आर. पी क्यू कितना दे रखा है, तीन सेंटीमीटर। पी आर कितना दे रखा है, छः सेंटीमीटर। जो भुजाएं दी गई हैं, जो भुजाएं दी गई है वो कोण आर के लिए, कोण आर के लिए क्या है, लंब और कर्ण है ना। तो आप लिखेंगे क्योंकि साइन are बराबर है पी क्यू बटे पी आर अर्थात तीन बटे छः। तो यहाँ से आप लिखेंगे कि साइन are जो है वो है एक बटे दो। अच्छा, इधर साइन are उधर एक बटे दो, तो साइन are की जगह कौन सा मान रखूं कि एक बटे दो आपको मिले। तो आप कहेंगे कि देखो सर यहाँ पर साइन are है और उधर एक बटे दो साइन में किसकी मान होती है, वो होती है तीस डिग्री की। तो साइन are बराबर साइन तीस डिग्री लिखा हुआ है और जब आप तुलना करेंगे तो यहाँ से एंगल are आपको मिल जाएगा तीस डिग्री। एंगल are कितना मिल जाएगा, तीस डिग्री। अगर ये कोण तीस डिग्री का है, ये नब्बे डिग्री का है, तो ये एंगल पी कितने डिग्री का आएगा बच्चों, साठ डिग्री का आएगा। हम लिख देंगे क्योंकि त्रिभुज पी क्यू आर में कोण P plus कोण Q plus कोण R तीनों का टोटल होता है एक सौ अस्सी डिग्री। कोण P हमें पता नहीं है, कोण Q नब्बे डिग्री का है, कोण R अभी आपने बताया तीस डिग्री का है, ये बराबर एक सौ अस्सी डिग्री। यहाँ से कोण P बराबर आ जाएगा कितना, साठ डिग्री का। कोण P साठ डिग्री का आ जाएगा। हमसे क्या पूछा गया था, कोण क्यू पी आर अर्थात कोण P आपसे पूछा था और कोण पी आर क्यू कोण आर भी पूछा था। अतः लिख देंगे, अतः कोण क्यू पी आर तो आ गया साठ डिग्री तथा कोण पी आर क्यू ये आ जाएगा तीस डिग्री। कोई तकलीफ नहीं हुई हुई ना, कोई तकलीफ नहीं हुई ना बच्चों। उदाहरण संख्या सात को हल करने में भी बिल्कुल आसान है ये। विशिष्ट कोणों के त्रिकोणमितीय अनुपातों पर आधारित जो प्रश्न हैं सारे बहुत आसान हैं। आपको त्रिभुज दिया गया था, दो भुजाएं दी गई थी, जो भुजाएं दी गई थी उनका अनुपात अगर आपने देखा तो कोण आर के लिए वो लंब बटे कर्ण है, लंब बटे कर्ण किसके बराबर होगा, साइन थीटा के लिए थीटा यहाँ आर है तो साइन आर पी क्यू बटे पी आर हो गया। साइन are का मान एक बटे दो आया। साइन are है उधर भी साइन में ही हम एक बटे दो मान देखेंगे। हालांकि इसकी जगह आप कोस साठ डिग्री भी लिख सकते थे, लेकिन वहाँ उससे आपको कोई फ़ायदा नहीं होगा, आप तुलना नहीं कर पाएंगे। तो इधर साइन है तो उधर भी साइन ही देखिए, इधर साइन are बराबर हो जाएगा साइन तीस डिग्री, तुलना करेंगे तो आर का मान आ जाएगा तीस डिग्री, और क्योंकि आर तीस डिग्री आ गया है, तीनों कोणों का योगफल एक सौ अस्सी डिग्री होता है, तो पी कितना आ जाएगा, साठ डिग्री का आ जाएगा। कोण क्यू पी आर साठ डिग्री, कोण पी आर क्यू तीस डिग्री, ये हमसे पूछे गए थे, यही आपका क्या है, अभिष्ट उत्तर है, वांछित उत्तर है बच्चों। अगला देखिए फिर उदाहरण संख्या आठ।
I am P question है परीक्षा की दृष्टि से। वैसे तो सारे ही प्रश्न क्या होते हैं बच्चों, इंपॉर्टेंट होते हैं, हमें सारे ही प्रश्नों के हल आने चाहिए, इतनी प्रैक्टिस हमें करनी चाहिए, लेकिन फिर भी कुछ विशेष होते हैं जैसे कि बार बार परीक्षा में जिनको पूछा जाता है, तो ये उनमें से ही है। आपको कहा गया है यदि साइन ए माइनस बी बराबर एक बटे दो है, कोस ए प्लस बी बराबर एक बटे दो है और ए प्लस बी का मान जीरो से लगाकर कितने डिग्री का है, नाइन्टी डिग्री का है। इसका मतलब ए तथा बी न्यून कोण है, यानी कि ये कोई समकोण त्रिभुज में समकोण के अतिरिक्त दो कोण है। ठीक है, ए बड़ा है बी से, तो ए और बी ज्ञात कीजिए। ए और बी आपको ज्ञात करने हैं। कैसे करेंगे इस प्रकार वाले प्रश्न को देखिए, क्योंकि आपको दिया गया है साइन ए माइनस बी बराबर एक बटे दो, इधर साइन तो उधर भी क्या होना चाहिए, साइन होना चाहिए। तो आप एक बटे दो की जगह क्या लिखेंगे, आप लिख देंगे ये है साइन तीस डिग्री। तो तुलना करने पर, काटिएगा मत बच्चों, साइन से साइन कभी नहीं कटता, हम तुलना करते हैं और तुलना करने पर हमें पता चल जाएगा ए माइनस बी इधर है और उधर क्या हो जाएगा तीस डिग्री। तो ए माइनस बी का मान हो गया तीस डिग्री। फिर देखिए तथा आपको दिया गया है कोस ए प्लस बी बराबर एक बटे दो। अब इधर कोस तो उधर भी क्या होना चाहिए, कोस होना चाहिए, तो ये हो जाएगा cos A plus B. Cos में एक बटे दो कब होता है, कोस साठ डिग्री में होता है। आप कर लीजिए तुलना और लिख दीजिए तुलना करने पर, तुलना करने पर हमें मिल गया ए प्लस बी बराबर कितना, ए प्लस बी बराबर साठ डिग्री। ये समीकरण संख्या दो। जैसे ही आप समीकरण एक और दो को जोड़ेंगे तो आपके पास ए का मान आ जाएगा, ए का मान आते ही आप बी का भी निकालेंगे। अध्याय तीन आपको याद है ना, दो चर वाले रैखिक समीकरण युग में, तो ये ए और बी में दो समीकरण ही तो हैं। समीकरण एक व समीकरण दो से, समीकरण एक है ए माइनस बी बराबर तीस डिग्री, ए माइनस बी बराबर तीस डिग्री। समीकरण दो है ए प्लस बी बराबर साठ डिग्री। मैं दोनों को जोड़ लेता हूँ, ए और ए हो जाएगा दो ए, माइनस बी प्लस बी हो गया कैंसिल, तीस और साठ हो जाएगा नब्बे डिग्री, और यहाँ से ए का मान आ जाएगा पैंतालीस डिग्री तथा बी का मान कितना आ जाएगा बच्चों, देखो ए का मान अगर पैंतालीस डिग्री है तो बी क्या होगा, ये पैंतालीस उधर जाके घट जाएगा, कितना आ जाएगा पंद्रह डिग्री। ये आपका क्या हो जाएगा, वांछित उत्तर हो जाएगा। उदाहरण संख्या आठ में कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, जो आपको दिया गया था वहां से दो समीकरण आपको मिल जाएंगे, दोनों समीकरणों को आप हल कर लेंगे विलोपन विधि से, ए और बी के मान आपके पास आ जाएंगे। उदाहरण संख्या छः से आठ तक बच्चों हमने हल किए हैं। उम्मीद करता हूं तीनों उदाहरण आपको अच्छे से समझ में आ गए हैं, आप इनकी पुनः प्रैक्टिस भी करेंगे। मिलते हैं अगली कक्षा में, तब तक के लिए बच्चों पढ़ते रहिए, खुश रहिए, धन्यवाद।